दोस्तों, अगर मैं आपसे ये कहूँ कि आप यहाँ पे खड़े हो और आपने हाथ में ग्रेनेड लिया है, ग्रेनेड का टाइमर ऑन किया, एनिमी भी आपके पास है, ग्रेनेड फटा, आपको एक डैमेज भी नहीं पड़ा, एनिमी खत्म हो गया। कैसे? जी हाँ, इस वीडियो में आपको बताऊंगा। और साथ ही साथ अगर मैं आपसे ये कहूँ ईवो गन स्किन्स, जिसको आप बिना परचेज किए आप उसके एट्रीब्यूट्स को यूज कर सकते हो, बस गन स्किन में चमक नहीं होगी, बाकी डैमेज, रेट ऑफ फायर सब कुछ आप फ्री में यूज कर सकते हो बिना गन को परचेज किए। आज की इस वीडियो में आपको ऐसे पांच सबसे ज्यादा खतरनाक ट्रिक्स बताऊंगा जिन्हें फॉलो करने के बाद आपका गेम प्ले तो इंप्रूव हो गई, लोग आपको हैकर समझने लगेंगे। नहीं नहीं सही बता रहा हूँ ना, ना रिपोर्ट नहीं करके जाएंगे, पर आपका गेम प्ले, आपकी स्ट्रेटेजीज और आपके अंदर कुछ ऐसी शक्तियां आने वाली है जो कि इस वीडियो को देखने के बाद ही आपको पता चलेगा। आप नीचे thank you तक लिख के जाओगे, इतनी खतरनाक ट्रिक लेके आए हो तो प्लीज वीडियो को एंड तक जरूर से देखना। चलो यार शुरू करते हैं। ट्रिक नंबर वन, जिसके अंदर आप ग्रेनेड फोड़ोगे पर आपको डैमेज नहीं पड़ेगा, एनिमी को डैमेज पड़ेगा। बहुत सारे ऐसे सिचुएशन होते हैं जहाँ पे आप ग्रेनेड हाथ में टाइमर लगाते हो और एनिमी आपके पास आ जाता है, तब आपको मजबूरन अपने साथ एनिमी को लेके मरना पड़ता है। पर अब आपके लिए एक बहुत ही खतरनाक ट्रिक आपको यूज करना है, ओरियन प्लस ग्रेनेड। जी हाँ, जब भी आप ग्रेनेड हाथ में लो, आप ज्यादातर अगर आप ग्रेनेड यूज करते हो तो ये ट्रिक आपके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल होने वाली है। आप किसी भी घर के अंदर फाइट कर रहे हो, आपने ग्रेनेड में टाइमर लगाया, एनिमी आपके पास आ चुका है, आपको बस कुछ टाइम पहले ही ग्रेनेड को फेंकना है, मतलब जस्ट जीरो पॉइंट कुछ सेकंड पहले, और आपको जल्दी से ओरियन को ऑन कर देना है। बस ग्रेनेड फटेगा, एनिमी डाउन, आप वैसे के वैसे आपका एक एचपी तक कम नहीं होगा, ऊपर से एनिमी को और पांच पांच का डैमेज पड़ता रहेगा। है ना कमाल की ट्रिक। हाँ, बहुत बार ऐसा भी हुआ है कि एनिमी को मारते मारते मैं ओरियन लगाना भूल गया, दोनों मर गए। पर हाँ, इसकी अगर आप बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करते हो तो ये ट्रिक आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होने वाली है अगर आप ग्रेनेड यूज करते हो तो। और आप ग्रेनेड यूज करने वाले हो इस वाले वीडियो को देखने के बाद, क्योंकि मैं आपको आगे कुछ ऐसा बताने ही वाला हूँ। बढ़ते हमारे ट्रिक नंबर टू की ओर, जो कि है क्लॉक टावर के अंदर। क्लॉक टावर वाले राउंड में आपको सीधे ऐसे दौड़ के जाना है, घर के ऊपर चढ़ना है, जितना स्पीड हो सके। सबसे पहले आपको घर के ऊपर पहुंचना है, वरना आपको दिक्कत आ सकती है। और आपको आ जाना है इस वाले जगह पे। अब यहाँ आने के बाद आप हो चुके हो अमर, क्योंकि आपको सामने से कोई मार ही नहीं सकता। पीछे की बात करें तो पीछे आपको यहाँ पे एक बंदा लगाना है, जिससे कि पीछे से आपको कोई डैमेज ना दे पाए, और अगर कोई मारना चाहे तो आपका टीममेट उसको खत्म कर दे। बाकी के बचे दो टीममेट, उनको आपको ऐसे सामने लगा देना है, जिससे कि कोई भी उनके ऊपर अगर रश करे, ऐसे आप देख सकते हो रश कर रही है लोग, मैं ऊपर से आराम से इनको डैमेज दे रहा हूँ। कर ले वायरस, नहीं नहीं कर ले, कर ले, जा जा मार दे जा। देखो ये बंदा रश करने के लिए गया और ये पागल हो गया है कि डैमेज किधर से पड़ रहा है, यानी किधर से डैमेज पड़ रहा है, मैं पीछे से मार रहा हूँ, वो लोग आगे से मार रहे हैं, बंदा पागल। इसी तरह गाइस ऊपर आके आप कहीं भी, मतलब पूरे मैप का व्यू मिलता है आपको, तो आप चाहे बंदा इधर हो चाहे उधर हो, आप इजीली किसी को भी मार सकते हो। बाकी आपके टीममेट तो खड़े ही है उधर। तो ये वाली स्ट्रेटेजी मुझे बहुत बढ़िया लगी, ये मैंने कहीं पे कहीं पे तो रील में देखा था, तो मैंने सोचा चलो अपने सब्सक्राइबर्स को भी बताया जाए। और हाँ, मैंने सोचा है कि क्लॉक टावर के ऊपर एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी वाली वीडियो बनाऊं कि आपको कैसे रश करना है, अगर आप इधर पैदा होते हो तो कैसे रश करना है, सामने अगर आप स्पॉन होते हो तो उस साइड से कैसे रश करना है। तो एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी वाली वीडियो आनी चाहिए, हर एक मैप की आनी चाहिए, क्लॉक टावर की ही नहीं, पॉचिनॉक से लेके हर एक मैप की आनी चाहिए। तो आप प्लीज कमेंट में बताओ क्या हमें एक ऐसी सीरीज स्टार्ट करनी चाहिए जिससे कि आप लोगों को बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगा, आप मतलब प्रो के किंग बन जाओगे यार सीएस के। तो प्लीज कमेंट में बताना। बढ़ते हमारे ट्रिक नंबर थ्री की ओर। तो ट्रिक नंबर थ्री एक टिप्स है जो कि मैं आपको बताना चाहता हूँ, मेरी दिल की आवाज है तो प्लीज बिल्कुल ध्यान से सुनना। मैंने बहुत सारे बहुत सारे ऐसे प्लेयर्स को देखा, इवन मैं खुद, मेरे टीममेट्स भी खुद इस गलती को दोहराते हैं और बार बार जाके चार जीरो से पिट के चले आते हैं। आप ऐसी क्या गलती करते हो? देखो गेम के अंदर हमें बहुत सारी चीजें दी जाती है जिनका हम यूज कर सकते हैं, पर उनका यूज हम नहीं करते। I don't know क्यों नहीं करते, I think भूल जाते या फिर ध्यान नहीं देते उसके ऊपर। बट जिनके ऊपर हम ध्यान नहीं देते असल में वही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें होती है। जैसे कि गेम के अंदर आपको मिलता है grenade, smoke grenade. Smoke grenade पे मैंने एक वीडियो में ट्रिक बताया था जिसमें आप स्मोक ग्रेनेड फेंकते हो और आप किसी भी गन से स्कोप ऑन करके मारोगे ना तो आपको तो सब कुछ दिखाई देगा, सामने वाले एनिमीज दिखाई देंगे, बट उनको आप दिखाई नहीं दोगे, तो उससे आप बहुत अच्छा फायदा ले सकते हो। साथ ही साथ गेम में आपको मशरूम मिलता है, अगर आप एक दो मशरूम लेते हो सीएस के अंदर तो उससे क्या होगा, आपको एक एक करके ईपी से एचपी कन्वर्ट होता रहेगा, जिससे कि एक एचपी से बहुत बार ऐसा सीन होता है, एक एचपी से हम बच जाते हैं, एनिमी मर जाता है, तो वो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। ये चीजें हम नोटिस नहीं करते बट ये चीजें बहुत ज्यादा, मैं कैसे बताऊं, I hope आप समझ रहे होंगे। साथ ही साथ लोड आउट के अंदर अगर आप सीक्रेट क्लू लेके जाते हो तो इससे आपको नीचे बहुत सारी चीजें खरीदने को मिलेगी, जिससे आपके अंदर की स्पीड जो है वो बूस्ट हो सकती है, मूवमेंट स्पीड, हीलिंग इफेक्ट, आपको एचपी मिलता रहेगा, वो भी पांच पांच एचपी पर सेकंड। तो समझ रहे हो कितना ज्यादा हेल्पफुल होता है ये सारी चीजें जिनको हम इग्नोर कर देते हैं। ऐसी और बहुत सारी चीजें हैं, जैसे आप माइक ऑन करके अपने दोस्त के साथ स्ट्रेटेजी नहीं बनाते हो कि इस राउंड में हमें कैसे मारना है, कैसे क्या करना है। आप हेडफोन का यूज नहीं करते, ईयरफोन हेडफोन, इससे आपको पता चलता है कि लेफ्ट से बंदा आ रहा है या फिर राइट से आ रहा है। ऐसी और बहुत सारी चीजें होंगी, प्लीज आप उन्हें कमेंट में लिख दो जिससे और भी प्लेयर्स को हेल्प हो। और अगर मुझे भी कुछ चीजें ना पता हो तो मैं भी कमेंट से आपका कमेंट देख के कुछ नॉलेज ले पाऊं, आने वाली वीडियोस में उन्हें बता भी पाऊं, तो प्लीज कमेंट कर देना अगर आपको ऐसी कुछ चीजें पता है तो। और गेम में जितनी भी चीजें हैं सबका बिल्कुल प्रॉपर यूज करो, माइक से लेके एक एक ग्रेनेड तक का सबका प्रॉपर यूज करो, वरना सामने वाला बंदा उन्हीं चीजों का यूज करके आपको चार जीरो से मार के चला जाएगा। Trick number four, evo guns. अब देखो ईवो गन्स किसे नहीं प्यारे होते। देखो ईवो गन्स के अंदर क्या होता है, एक तो चमक होती है, अब अगर हम उस चमक को हटा दे तो बचता है सिर्फ डैमेज और रेट ऑफ फायर। जी हाँ, मैं झूठ नहीं बोल रहा। एके के अंदर भी आप देख सकते हो डैमेज है, रेट ऑफ फायर प्लस है। एम फोर ए वन के अंदर भी डबल डैमेज है, रेट ऑफ फायर प्लस है। स्कार के अंदर भी डैमेज है, रेट ऑफ फायर प्लस है। फार्मास के अंदर भी डबल डैमेज और rate of fire plus. XM8 के अंदर भी, सारे ईवो गन्स के अंदर यही चीजें प्लस है। अब देखो छोटी छोटी चीजें मैं नोटिस कर रहा हूँ ना, कर रहा हूँ ना आपको ट्रिक बताने के लिए, तो प्लीज वीडियो को एक लाइक तो बनता है, कर दो ना यार प्लीज। चलो बनाते हैं अब इस काले वाले गन स्किन को ईवो गन स्किन। अब आप बोलोगे कैसे और वो भी फ्री में? क्या आप बोल रहे हो कि कैरेक्टर्स अब हम गोल्ड में ले सकते हैं और आपके पास भी मैक्सिमम सारे कैरेक्टर्स अवेलेबल होंगे? चलो सारे नहीं है पर हायाटो तो होगा। हायाटो की एबिलिटी क्या है, क्या आपने ध्यान दिया है? With every thirteen percent decrease in maximum HP Armour penetration increases by 5%। अगर आपका एचपी 13% से कम हो रहा है तो धीरे धीरे इसका 5% करके आर्मर पेनेट्रेशन बढ़ता रहेगा। मतलब एनिमी ने अगर चार का भी वेस्ट पहना होगा ना तो वेस्ट के आर पार मारेगा ये कैरेक्टर, बढ़ गया ना डैमेज। चलो यार ये आर्मर पेनेट्रेशन का काम करता है, बट चलो थोड़ा बहुत एटलीस्ट डैमेज बढ़ा ही देता है। बट अगर आपको जिंदा डैमेज चाहिए, जी हाँ डबल डैमेज की जिंदा स्किल, तो आप यहाँ पे यूज कर सकते हो मारो कैरेक्टर, जो अगर मारता है तो भाई डायरेक्ट 25% तक डैमेज बढ़ जाता है। Damage increases with distance up to 25%, damage to marked enemies increases by 3.5%। अगर कोई एनिमी मार्क किया हो, मोको वोको से मार्क किया हुआ है, तो वो 3.5% ज्यादा डैमेज खाएगा। और साथ ही साथ अगर एनिमी डिस्टेंस बढ़ाता है, आपसे ज्यादा दूर जा रहा है, दूर जा रहा है, दूर जा रहा है, तो डैमेज बढ़ता जाएगा 25% तक। यार इतना डैमेज तो डबल डैमेज वाली गन स्किन नहीं देती।
बताओ।
अब आती है हमारी Luna character, increases firing rate by 8%, direct 8% आपका रेट ऑफ फायर बढ़ा देती है। दशा कैरेक्टर शॉर्ट रेंज में बहुत बढ़िया रेट ऑफ फायर बढ़ाती है। आप अगर किसी एनिमी को डाउन करोगे तो उसके 6 सेकंड बाद तक आपकी जो रेट ऑफ फायर है वो 18% तक बढ़ जाएगी। साथ ही साथ मूवमेंट स्पीड भी 12% बढ़ जाएगी। तो यार कैरेक्टर्स बहुत बढ़िया बढ़िया है, आपको उनमें से सिलेक्ट करना है कि आपको कैसे यूज करना है, किसको यूज करना है। यार मैं बता रहा हूँ ना, गेम में बहुत सारी चीजें, बस आपको अंदर तक घुसना पड़ेगा, गेम को अच्छे से एनालाइज करना पड़ेगा कि आप कैसे खेलते हो और आप उसके अकॉर्डिंग किस किस चीजों को, किस किस कैरेक्टर्स को यूज कर सकते हो। ये गन स्किन वन स्किन अगर आपके पास नहीं है तो बढ़िया बात है, आप फिर कैरेक्टर लगाओगे फिर और भी ज्यादा बढ़ जाएगी। अगर नहीं है तो आप कैरेक्टर से उसको सही कर सकते हो, मतलब बढ़ा सकते हो। बढ़ते हमारे ट्रिक नंबर 5 की ओर, जो कि है इंपॉर्टेंट। अब देखो अगर आपको कैरेक्टर्स भी लगाने और साथ ही साथ गन स्किन्स भी लाने, ईवो वाले वो भी मैक्स, आपको चाहिए डबल से भी double rate of fire, double का भी डबल डैमेज, तो उसके लिए तो चाहिए होगा डायमंड्स, क्योंकि गन स्किन्स जो मैक्स वाली होती है, ईवो वाली होती है, वो ऐसे नहीं आती। उसके लिए भाई बारह बारह पंद्रह पंद्रह हजार डायमंड लग जाते हैं। मैंने अपना ना वो क्या बोलते हैं उसको बायो भी लिख रखा है, छह हजार में नहीं आती, पंद्रह हजार लग जाते हैं। जी हाँ, ये गन स्किन के ही बारे में आप गलत सोच रहे हो। अब देखो गन स्किन लेने के लिए हमें चाहिए डायमंड्स। तो देखो ये वीडियो बहुत ज्यादा लंबा पहले ही हो चुका है, अब ये ट्रिक मैं इस वीडियो में नहीं बताऊंगा आपको। ये वीडियो यहाँ दिख रहा होगा, इस पे दबाओ और जल्दी से जाकर ले लो डायमंड। भाई ट्रिक मैंने बताया, मैंने खुद ने करके भी दिखाया आपके सामने, मैंने खुद ने अपने अकाउंट में डायमंड लेके दिखाया। तो इस वाले ट्रिक को आप देखो, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप फॉलो करो एंड उसके बाद आपकी भी अकाउंट में हजारों लाखों में डायमंड्स टिमटिमाते हुए ऐसे दिखाई देंगे। दबाओ यार जल्दी, इस पे जाओ देखो, अरे दबाओ।
गजब आदमी है यार।